तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था विजुअल स्टूडियो कोड या जो आईडी है आईडीई होती है वर्सेस हमारी जुपिटर नोटबुक्स और क्या डिसएडवांटेजेस है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Titles, लेबल्स और लेजेंड्स के बारे में देखेंगे। तो कैसे आप लोग बेसिकली जो टाइटल होता है वो ये जो आपको ग्राफ दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको टाइटल दिखाई देगा। उसके बाद में जो लेबल्स हो गए वो आपको साइड में यानी जो एक्स एक्सिस है और जो वाई एक्सिस है उसके लेबल्स हम यहाँ पर डाल सकते हैं, यानी कि एक्स एक्सिस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है और जो वाई एक्सिस है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। और उसके बाद में लेजेंड्स भी हम ऐड करेंगे। लेजेंड्स यानी यहाँ पर साइड में एक बॉक्स आ जाएगा और वो उससे हमें पता चलेगा कि यहाँ पर जो ऑरेंज लाइन है वो क्या रिप्रेजेंट कर रही है और जो ब्लू लाइन है वो क्या रिप्रेजेंट कर रही है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इंपोर्ट कर लूँगा matplotlib dot pyplot as plt और इसके बाद में यहाँ पर जो हमने पहले लिस्ट्स बनाए थे इसी को मैं कॉपी कर कर यहाँ पर पेस्ट करूँगा। तो अगली वीडियोस में हम लोग स्कैटर प्लॉट्स, बार ग्राफ्स और फिर हिस्टोग्राम्स वो सारी चीज़ें देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर अभी Titles, लेजेंड्स और लेबल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करते थे बेसिकली, यहाँ पर हम टाइप करते थे plt dot plot और फिर हम लिखते थे plt dot show। अब हर एक आप जो ग्राफ ड्रॉ करते हो उसमें एक टाइटल, लेबल्स और लेजेंड्स होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये बेसिकली एक कन्वेंशन होता है और ये एक प्रोग्रामर की खासियत होती है कि टाइटल और ये सारी चीज़ें होना होनी चाहिए। यानी तो यहाँ पर मैं टाइप करूँगा plt dot title और इसके अंदर मैं जो तो इसके अंदर मैं जो है अपना टाइटल लिख सकता हूँ, जैसे कि यहाँ पर मैं अपने चैनल का नाम लिख दूँगा tech with tech with Rushabh. और अब अगर इसे मैं ऑल्ट एंटर से रन करूँ तो आप आउटपुट देख सकोगे। यहाँ पर अभी कर्नल यहाँ पर बिजी है इसलिए ये टाइम ले रहा है लोड होने के लिए। तो यहाँ पर मेरा ग्राफ मुझे ज़रा सा दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर लाइंस नहीं है और मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर कुछ गड़बड़ हुई है। लेकिन आप देख सकते हैं जो टाइटल है वो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यानी tech with Rushabh यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है। अब ये अगर आप I D E से करते हैं, यानी अगर आप रन करते हैं कमांड लाइन से, इस जो ये जो प्रोग्राम है उसे अगर आप कमांड लाइन से रन करते हैं तो आपको विंडो मिलेगी, जैसे हमने पिछले वीडियो में देखा था, और उसके अंदर ये हेडर बहुत ज़्यादा बड़ा होता है और ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन क्योंकि मैं आपको यहाँ पर ट्यूटोरियल बना कर दे रहा हूँ तो मैं जुपिटर नोटबुक्स को ही स्टिक करूँगा ज़्यादा। तो इसे मैं वापस से रन करने के ट्राई करता हूँ। मुझे पता नहीं कि यहाँ पर लाइंस क्यों नहीं आ रही है।
आ, शायद इसे अगर मैं ऊपर डाल दूँ इसके और फिर रन करने की कोशिश करूँ, नहीं नहीं हो रहा है। ऑलराइट गाइस, तो हमने यहाँ पर जो प्लॉट फंक्शन है यहाँ पर ही ज़रा सा हमने गड़बड़ कर दी, क्योंकि हमने इसे कोई भी पैरामीटर्स ही पास नहीं किया, तो ये बहुत ही ज़्यादा सिली मिस्टेक थी हमारी। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक्स कॉमा वाई और इसी के नीचे P L T dot plot और फिर ये पैरामीटर्स लेगा एक्स टू वाई टू, और फिर अब मुझे मेरा ग्राफ दिखाई देगा और मुझे जो है हेडर भी मुझे दिखाई दे रहा है। अब हमने टाइटल ऐड कर लिया, अब बात आती है लेजेंड्स की। अब अगर मैं यही सेम कोड यहाँ से फटाफट कॉपी कर लूँ, आपको ये जो पूरा जहाँ पर भी मैं कॉपी कर रहा हूँ आपको मैन्युअली टाइप करना चाहिए। इससे आपकी टाइपिंग स्पीड भी बढ़ेगी और आपकी ज़्यादा प्रैक्टिस भी होगी। तो अब अगर मैं यहाँ पर टाइप करूँ P L T dot legend और फिर अब अगर इसे रन करूँ तो ये मुझे एक एरर देगा, no handles with labels found to put in legend. यानी कि मैटप्लॉटलिब हमें सिंपली कह रहा है कि मुझे नहीं पता कि ये जो लाइन है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है। तो मैटप्लॉटलिब अब खुद से तो कुछ लेगा नहीं, तो मैं क्या करूँगा, इसी कोड को वापस से कॉपी कर कर नीचे पेस्ट करूँगा और हमें हमारे जो लाइंस है, यानी कि ये जो लाइंस है उन्हें लेबल देना होगा। तो यहाँ पर एक और मैं कॉमा ऐड कर कर यहाँ पर लेबल इक्वल्स टू यहाँ पर लेबल दे सकता हूँ। यहाँ पर अगर मैं टाइप करूँ लाइन वन और फिर इसी तरह यहाँ पर भी मैं कॉमा ऐड कर कर label equals to line two. अब अगर इसे मैं रन करूँ तो मुझे वो एरर नहीं दिखाई देगा और आप देख सकते हैं साइड में यहाँ पर एक बॉक्स आ चुका है जहाँ पर ये कह रहा है कि जो ब्लू लाइन है वो लाइन वन है और जो ऑरेंज लाइन है वो लाइन टू है। तो अगर आपका लाइन इस एरिया में भी आ रहा है तो ऑटोमेटिकली आपका जो बॉक्स है वो इस साइड को आ जाएगा। कभी-कभी ओवरलैप भी कर सकता है आपकी जो लाइन है और आपका जो लेजेंड है। तो उस टाइम पर हम कस्टमाइजेशन के बारे में भी बात करेंगे कि कैसे चीज़ों को आपको कस्टमाइज़ करना है। अब बात आती है कि ये जो एक्स एक्सिस है और जो वाई एक्सिस है उसे कैसे लेबल ऐड किया जाए। तो वापस से मैं ऊपर का कोड कॉपी करूँगा, अगेन आपको ये मैन्युअली टाइप करना होगा और इसके बाद में जो P L T dot legend है उसी के नीचे या ऊपर भी आप टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं टाइप करूँगा एक्स लेबल और ये पैरामीटर्स में बेसिकली एक स्ट्रिंग लेगा। तो इसके अंदर मैं डाल दूँगा this is the X label label और फिर इसी लाइन को मैं कॉपी कर कर नीचे पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पर x का y कर दूंगा और यहाँ पर भी x का y कर दूंगा। अब अगर मैं इसे रन करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो x और y axis है उन्हें भी लेबल मिल चुका है, यानी कि यहाँ पर मुझे ये दिखा रहा है दिस इज़ x label और this is y axis label. तो गाइस आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आज के वीडियो में हम लोगों ने देखा कि कैसे titles, लेबल्स और लेजेंड्स को ऐड किया जाता है मैटप्लॉटलिब में बहुत आसानी से। और अगली वीडियोस में हम लोग ज़रा सा बार चार्ट्स के बारे में देखेंगे और कलर्स कैसे ऐड किए जाते हैं, यानी कि यही जहाँ पर हमने लेबल ऐड किया वहाँ पर हम कलर्स भी ऐड कर सकते हैं। और मैटप्लॉटलिब में क्या प्री प्रोग्राम कुछ कलर्स होते हैं उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में और मैं वेट कर रहा हूँ आपका अगले वीडियो में।